समस्कार दोस्तों मैं डाक्टर उमा संकर सिंग मिसन होमोपैथिक क्लिनिक एवं चाइल्ड केर सेंटर में आपका स्वागत है आज हम जाने के बच्चों में कैलसियम की कमी से होने वाली बिमारियों के बारे में यानि जो बच्चे छोटे होते हैं उसमें काईलसियम की कमी के वज़ा से कौन कौन सी बिमारियां होती है तो मित्रों सबसे पहले काईलसियम क्या होता है काईलसियम आपके बच्चे के लिए एक सिसी में आता है जिसको की पिलाना होता है यदि आपका बच्चा लगे कि उसको बुखार रहता है आप सर्थ अगर टच करें जैसे हेड अगर टच कर रहा है तो लगता है कि बुखार है हाथ का तलुए टच कर रहा है लग रहा है बुखार है पैर का तलुए टच कर रहा है लग रहा है बुखार है लेकिन उसकी पूरी बाडी यानि सरीर को टच कर रहा है तो धंडी है यानि पूल है तो आप उसको बुखार न समझें क्योंकि ये बुखार होता ही नहीं है ये कैलसियम की कमी की वज़ा से बाडी हिटिंग होती है यानि कि जो सर गरम होना आग का तलुआ गरम होना पैर का तलुआ गरम होना ये कैलसियम की कमी का इंडिकेशन होता है आपकी बाटी इंडिकेट कर रही है कि आपके बच्चे को कैलसियम की कमी है ये बुखार नहीं है तो मित्रों कैलसियम की पूर्ती करें जिससे कि आपका बच्चा स्वस्थ हो जाएगा ऐसे बाटल में आती है कैलसियम कैलसियम की सिसी आती है आप अपने बच्चे को वैसे कल्सियम 5 ml खुबा 5 ml साम दो टाइम पिलाएं जिससे वो कल्सियम की पूर्ती हो जाती है तो बच्चे को बुखार नहीं आता है लेकिन यदि कल्सियम की कमी है तो आपके बच्चे को दांत भी लेट आते हैं यानि कि जो दांत आपको साथ से नव महिने में निकलना सुरू हो जाने चाहिए वो दांत आपके बच्चे को अब साल भर के उपर निकलना सुरू होता है तो आप समझ जाएं कि आपके बच्चे को कैलसियम की कमी है और आपका बच्चा दुबला पतला रहता है लंबाई में ग्रोथ उतनी नहीं होती है यानि कि जितनी लंबाई होनी चाहिए उमर की साब से उतनी लंबाई भी नहीं होती है कभी-कभी आपके बच्चे को बुखा पसंद रहेगा तो आपको हमेशा परिसान करेगा कि गोंद में रहेंगे गोंद में रहेंगे तो आप समझ जाएं कि मेरा बच्चा खेल क्यों नहीं रहा है यानि कि इसको कमजोरी है तभी खेल नहीं रहा है क्योंकि बच्चे यदि कमजोर नहीं होते हैं तो हमेशा खेलना ह चाहते हैं गोंद में नहीं रहना चाहते हैं तो मित्रों मैं आप से यही कमगा या आप अपने वच्चेका केर हवस्य करें किक्षिक का केर ही सबसे सबसे अच्छा साधन है कि आप उसको अमेशा अपने पास रखें अमेशा देखते रहा है कि खेल रहा है कि नहीं और नहीं खेलता है तो आप अपने डाक्टर से सला हवस्ते लें लेकिन किसी अच्छे डाक्टर से सला लें क्योंकि आज कल चक्ति चौराहे पर ऐसे लोग बैठ गया है जो कि कुछ पता नहीं है केवल सिर्फ यही पता है कि फला दवा फला में काम करती है लेकिन कब देना है कब नहीं देना है बुखार आया तो क्यों आया नहीं अगर कोई सिंटम उनको मतलब की एक डाइगनोसिस होती ही नहीं है बुखार आया तो बुखार है खासी आया तो खासी है यह नहीं है कि किस कारण आया कौन सी खासी है कौन सा बुखार है उनको कुछ नहीं समझ में आता बस वह इसे दवा देते जाते हैं ठीक हो गया तो भी ठीक, नहीं ठीक हुआ तो भी ठीक, आपको आगे बेज देते हैं, लेकिन बच्चा अगर जैदि आपका खेलता नहीं है, लगता है कि उसको आरन की कमी है, यानि कि खोन की कमी है, तो आप उसको आखों में देखें बच्चा हमें सा खिर खिरा भी रहता है यानि कि आपका बच्चा खेलेगा, पूदेगा नहीं, हमेशा सूस्त रहेगा, आप उसके आँखों को देख के पता लगा सकते हैं, नीचे जैसे आँख अगर देखेंगे ऐसे, तो वाइटनेस रहेगी, आप समझ जाएं कि बच्चे को आयरन की कमी है, तो मित्रों अपने बच्चे का ध्यान हवस्त दें, ताकि आपका बच्चा हमेशा खुस रहे और खेलता रहे, पढ़ाई में भी मन लगे, इसकूल जाने से कतराये नहीं, तो आपका बच्चा स्वस्त रहेगा, तभी ऐसा होगा, यदि बच्चा स्वस्त नहीं रहेगा, तो आपका बच्चा साम को दे सकते हैं कुछ दिन देने के बाद आप एक टाइम भी दे सकते हैं ताकि आपका बच्चा हमेशा खुस रहे और ठीक ठाक रहे खेलता खाता रहे और आप भी खुस रहे हैं कि मेरा बच्चा ठीक है आपको ज़्यादा दवा की जरुरत न पड़े आपको बच्चे के लिए और जैसे आप ज़्यादा एंटिवाइटी की उच करते हैं तो बच्चे को मेंटली रूप से भी कमजूर बना देती है इसलिए आप एलोपैथिक दवा से हमेशा बचने का प्रयास करें हमेशा पैथि अपनाएं और उसके साथ साथ आयूरवेद भी अपना सकते हैं आयूरवेद और हमेशा पैथ से अच्छा कुछ भी नहीं है आज की डेट में मित्रों और मैं आपसे बस यहीं विदा लेता हूँ मेरे चैनल को लाइक और शेयर अवस्य करें और इसको सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मैं आगे जो भी वीडियो बनाओ वो वीडियो आपको मिल सके आपके खुसहाली के लिए आपके बच्चे को खुस रखने के लिए आपको कोई बिमारी है उसके लिए मेरे इस मिसन होमोपैथिक क्लिनिक पे जाएं आनि की यूटूब में आप मिसन होमोपैथिक क्लिनिक के नाम से सर्च करें जिससे की आपको मिलेगा और तमाम तरह की बिमारी के बारे में मैं बताऊंगा और अब लूड करूँगा ताकि आपको बिमारी के बारे में जानकारी हो सके जिसके साथ साथ दवा भी जान सके आप अपने आप भी मेडिकल इस्टोर से जाके ले सकते हैं तो मित्रो जैहिन नमस्कार धन्यवाद